हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। मेरा नाम है विकास मालवीय। मैं बात करने वाला हूं ESIC various post requirement 2023-24। ESIC का मतलब एम्प्लॉयज स्टेट इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन। हम इसके अंदर देखते हैं कि कौन-कौन सी हमारी POST आ रही हैं, जिसके अंदर हमें MTS, UDC, LDC, head clerk और एसएसओ, ये हमारी POST है। इस पर कितनी वैकेंसीज है उस पर बात करेंगे, पर पहले बात करूंगा कि अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि ये हमारा इस प्रकार एक नोटिस आया था, इसमें यहां पर सारी POST हमें मेंशन कर रखी है। आज की ही इस वीडियो के अंदर मैं बात करूंगा कि हमारी टोटल कितनी POST है, उन POST के ऊपर कितनी वैकेंसीज हैं, ऑनलाइन फॉर्म हमारा कब से फिल कर रहे हैं, SELECTION PROCESS क्या होगा, एज लिमिट क्या होगी, QUALIFICATION क्या मांगी जा रही है, हमारा एग्जाम पैटर्न क्या होगा, साथ ही साथ जो पैटर्न होगा उसके हिसाब से सिलेबस को हम देखेंगे, इन हैंड SALARY हमें क्या मिलने वाली है, हमारी जॉब लोकेशन क्या होगी, एग्जाम सेंटर कहां जाएगा, ये सारी बातें हम आज जानने वाले हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से। सबसे पहले हमें पता है कि हमारी जो टोटल POST है 17,710 है। अगर इसके ऊपर हम बात करें कि हमारी सबसे पहली POST है मल्टीटास्किंग स्टाफ, तो अगर मल्टीटास्किंग स्टाफ की बात करें तो टोटल वैकेंसीज है हमारी 3,341। अगली हमारा जो POST है वो है हमारी लोअर डिवीजन क्लर्क, जिसकी हमारी 1923 टोटल POST है। उसके बाद अपर डिवीजन क्लर्क यानी कि ये कैशियर की वैकेंसी है, जिसमें हमारी 6435 POST हमें यहां पर देखने को मिल जाती है। हेड क्लर्क की असिस्टेंट की बात करें तो 3415 POST. अब दिक्कत यह कि सर हम एलिजिबल है भी या नहीं, फॉर्म भर सकते हैं किसमें है नहीं, क्योंकि यहां पर कुछ, कुछ ऐसी POST है जिसमें आप फॉर्म नहीं फिल कर सकते। मैं क्यों बोल रहा हूं ये बात अभी बताऊंगा, ठीक है। यहां पर एसएसओ की जो वैकेंसी है सोशल सिक्योरिटी, ठीक है, ऑफिसर की पच्चीस सौ छियानवे टोटल यहां पर आपको POST या मैनेजर ग्रेड सेकंड की बोल सकते हैं, तो टोटल हमारी जो POST है वो 17,710 यहां पर हो जाती है, ठीक है। आगे हम बात कर लेते हैं, जैसे आपने ये नोटिस देखा होगा यहां पर साफ-साफ मेंशन कर रखा है कि मल्टीटास्किंग स्टाफ आपकी कौन-कौन सी POST है, मल्टीटास्किंग स्टाफ, ठीक है, आपका लोअर डिवीजन क्लर्क, एलडीसी, यूडीसी और आपका यहां पर देखिएगा अपर और दूसरी हमारी एसएसओ, ठीक है, ये हमारी POST है। अगर हम इनके ऊपर हम बात कर लेते हैं तो आपकी टोटल POST जो है कितनी है, ध्यान से समझिएगा एक एक पॉइंट को, ठीक है। ये तो हमने बात कर ली है। अब आप किस किस को फॉर्म भर सकते हैं, सारी चीजें मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। पहली है आपकी मल्टीटास्किंग स्टाफ जिसमें 3341 POST है। क्या आप इसको अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, यानी कि जो फ्रेशर हैं, ध्यान रखिएगा, जो फ्रेशर हैं वो इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, ठीक है। बात करें अगली जो वैकेंसी थी हमारी लोअर डिवीजन क्लर्क, जिसमें 1923 हमारी टोटल POST है। क्या आप इसको भर सकते हैं? आप इसको नहीं भर सकते क्योंकि ये डिपार्टमेंटल वैकेंसीज है, जिसमें आपको पिछहत्तर परसेंट प्रमोशन होंगे, ठीक है, प्रमोशन से हैं, और 25% डिपार्टमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, यानी कि ये डिपार्टमेंटल है, आप इसमें एलिजिबल नहीं है, यानी कि जो फ्रेशर है वो इसको भर नहीं सकते हैं। अगली जो वैकेंसी है हमारी वो कौन सी है, अपर डिवीजन क्लर्क, यानी कि इसकी बात करें जिसमें हमारी 6435 POST थी, क्या आप इसको भर सकते हैं, एलिजिबल हैं या नहीं, तो आप इसको भी ध्यान रखिएगा। ये रहा डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के द्वारा आप यहां पर फॉर्म फिल कर सकते हैं। बात कर लेते हैं, यानी कि फ्रेशर इसको भर सकते हैं। अगली POST है हमारी हेड क्लर्क असिस्टेंट की, जिसमें 3400 टोटल 15 पद थे। कितने? 3415। क्या आप इसको भर सकते हैं? आप ये भी नहीं, ये भी डिपार्टमेंटल वैकेंसी है। आप यानी जो अगर हेड क्लर्क असिस्टेंट की वैकेंसी के लिए फॉर्म भरना चाहते थे तो आप नहीं भर सकते, क्योंकि ये आपकी जो POST है वो आपकी फ्रेशर के लिए नहीं है। बात कर लेते हैं आगे एसएसओ की, जो सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर की जो वैकेंसी थी, क्या हम, जिसमें पच्चीस सौ छियानवे टोटल पद थे, क्या हम इसको फिल कर सकते हैं? तो ये भी आप, इसको आप भर सकते हैं या नहीं, तो इसमें भी आपको यहां पर दे रखा है, ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के द्वारा आप इसको कर सकते हैं, यानी कि इसमें आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं सर एज लिमिट क्या होगी हमारी। तो हम एज लिमिट की बात करें तो अगर आप एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी एज लिमिट 18 से 25 होगी। क्या 18 से 25 है, जिसमें आपका जो आपका एससी एसटी सब में होता है, एससी एसटी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन, ओबीसी के लिए 3 साल का, और बाकी पीडब्ल्यूडी के सर्विसमैन के लिए इनके अलग-अलग दे रखे हैं यहाँ पर है। बात करें अगर आप यूडीसी की तैयारी कर रहे हैं तो 18 से 27 इसमें होगी, ठीक है। जनरल की हाईएस्ट आपकी 27 ही होती है, ठीक है। और, और में तो आपको पता ही है कि 3 साल का 5 साल का रिलैक्सेशन, और जो अगर आप एसएसओ की तैयारी करते हैं तो वहां पर आपको हाईएस्ट जो है दे रखे मैक्सिमम, ठीक है, मैक्सिमम 30 दे रखे, मिनिमम का कोई वो यहां पर नहीं दिया गया है। आगे बात कर लेते हैं कि अब हमारा SELECTION PROCESS क्या होगा, इस पर बात कर लेते हैं। तो दोस्त अगर आप बात कर रहे हैं यूडीसी की, ठीक है, अगर आप अपर डिवीजन क्लर्क की तैयारी कर रहे हैं, यहां पर आपको प्री, मेंस और उसके बाद स्किल टेस्ट होता है। प्री आपका जो इसमें होगा वो क्वालिफाइंग होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। जैसे आपका प्री क्वालिफाइंग होगा तुरंत आप उसी नंबर से आपको देखा जाएगा कि आप मेंस में बैठने लायक हैं या नहीं है। जब आप मेंस में बैठेंगे उसके बाद आपका होगा स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट कितने का होता है सब चीजों पर बात करूंगा, ध्यान रखिएगा। देखिए पहले प्री की बात कर लेते हैं। प्री जब आप देंगे तो प्री में आपका आता है सबसे पहले ध्यान रखिएगा reasoning आता है, जिसकी बागडोर मैंने संभाल रखी है। तो सबसे पहला आता है आपका reasoning आता है। Reasoning के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, यानी एक क्वेश्चन आपका 2 मार्क्स का है, ठीक है। आपका जो जीएस है 25 क्वेश्चन आपके 50 मार्क्स के, इसी प्रकार आपका मैथ के 25 क्वेश्चन 50 मार्क्स के, और आपका इंग्लिश जो होता है कॉम्प्रिहेंशन ये 25 क्वेश्चन 50, यानी कि 100 क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। कितने मार्क्स के आ रहे हैं? ये 200 मार्क्स के। एक क्वेश्चन क्या है बाबू मेरे दोस्त, दो नंबर का है, ठीक है। और जैसे ही आप ये कितना टाइम है इसमें, एक घंटे का टाइम मिलता है, यानी कि साठ मिनट में, साठ मिनट में आपको करने हैं सौ क्वेश्चन, ठीक है, सौ क्वेश्चन करने हैं। और यानी कि आप इसको ये मत समझिए कि यार ये तो बहुत ज्यादा बड़ी बात होगी कि साठ मिनट में सौ क्वेश्चन, नहीं, यहां पर आपको कुछ परसेंट से आपको क्वालिफाई किया जाएगा, इसमें आपको टेंशन नहीं लेना। इसके आपके मार्क्स जो मेंस में या आपका जब सिलेक्शन होगा उसमें आपके काउंट नहीं होंगे, ये सिर्फ क्वालिफाइंग है, इस बात को पहले ही ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सो, उसके बाद जैसे आपका प्री क्वालिफाइंग हो जाता है, आप बैठेंगे मेंस में, ठीक है। आप फेज टू को जब देंगे, मेंस में बैठेंगे, तो मेंस में भी आपका वही है, बस अंतर क्या है यहां पर सब्जेक्ट आपके सब सेम है, पर आपको क्या यहां पर जो reasoning है वो 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स की, जीएस आपकी 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, इसी प्रकार आपका मैथ 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स और आपका इंग्लिश जो है 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, यानी कि 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के आपके आएंगे और जिसमें आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा, ठीक है। और जैसे ही आपका मेंस क्लियर हो जाता है, मैंने अभी बोला कि प्री के यहां पर काउंट नहीं होंगे, जब मेंस में बैठेंगे तो प्री बस सिर्फ क्वालिफाइंग मांगा जा रहा है, ठीक है। अब 200 नंबर ये, उसके बाद होगा स्किल टेस्ट। अब कंप्यूटर स्किल टेस्ट जब होगा, इसमें आपको परेशान नहीं होना, सर यहां पर भी देखो 50 मार्क्स का आ रहा है, नहीं, टेंशन नहीं लेना, बहुत नॉर्मल है। आपको जैसे प्रेजेंटेशन होती है ना, पीपीटी नॉर्मल दो आपको पावर पॉइंट बनाने होंगे, ठीक है, कोई भी आपका जिसमें कुछ लिखकर बताना, कोई अच्छा सा वो डिजाइन बनाना है, तो यहां पर 10 मार्क्स इसके मिलते हैं आपको। टाइपिंग का कुछ मैटर होगा, वो भी एमएस वर्ड में आपको फॉर, और उसके हिसाब से फॉर्मेट भी आपको बनाना है, बस यानी कि नॉर्मल है, इसके लिए परेशान नहीं होना है। ये 20 आपके मार्क्स यहां से मिलते हैं, ठीक है। और यानी कि दो पॉइंट आपसे पूछे जा रहे हैं, तीन पॉइंट, ठीक है, यानी कि तीन केसेस को आपको यहां पर हैंडल करना पड़ेगा, ठीक है। एक प्रेजेंटेशन आपको बनानी है, ठीक है, वो किस पे बनानी है, एमएस एक्सेल, एमएस एक्सेल होता है ना। अब इसके लिए परेशान नहीं होना, सर हमको तो नहीं आता, आजकल ऑनलाइन सब चीजें सिखाई जाती हैं, यूट्यूब पर इनके बारे में एग्जाम से पहले देखेंगे तो सब कुछ क्लियर हो जाएगा, या पास में कैफे वगैरह पे जाकर भी इस चीज को क्लियर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, जिसमें आपको 30 मिनट का टाइम मिलेगा। अब आपने देखा मेंस में 200 क्वेश्चन 200 मार्क्स के प्लस 50 मार्क्स यहां पर, तो आपके टोटल मार्क्स हो गए हैं 250। अब यहीं से आपकी मेरिट लगेगी, इन्हीं 250 में से ही मिलकर आपका सिलेक्शन होगा, क्योंकि प्री के यहां पर वो काउंट नहीं होते हैं। अब बात कर ले, मैंने आगे तो बात कर ली, अब हमारा जितनी भी POST थी एसएसओ को देखो, एसएसओ को छोड़कर और बाकी जिसकी थी सबका सिलेबस सेम है, सब कुछ सेम है, पर एसएसओ का ये बड़ी, देखो एक तो बात है बड़ी POST है, ठीक है, पच्चीस सौ छियानवे, और एक लाजवाब है, इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो भी बनाऊंगा, इसकी टेंशन नहीं लेंगे। इसमें क्या होगा, इसमें आपको दो फेज को देखना पड़ेगा। जब आपका फेज वन होगा, यानी कि जब आप प्री देंगे, आपको पता है टोटल POST कितनी है, पच्चीस सौ छियानवे। इसमें क्या है, जब आप प्री देंगे, ठीक है, फेज वन की तैयारी कर रहे होंगे जिसमें आपको इंग्लिश पढ़नी पड़ेगी, तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स का आएगा, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन यहां पर बीस मिनट मिलता है इसमें। Reasoning एबिलिटी पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स, और आपका मैथ जो होता है पैंतीस क्वेश्चन पैंतीस मार्क्स। यहां पर, यहां पर आपको जीएस का कोई भी रोल नहीं मिलता है, जीएस का यहां पर कोई भी रोल नहीं है, यानी कि टोटल आपके सौ क्वेश्चन सौ मार्क्स के होते हैं। कुछ बच्चों का ये आ रहा है सर कौन कंडक्ट कराता है, ये आपका खुद ही, ठीक है। यहां पर अगर कहते हैं कि कौन कंडक्ट कराएगा तो ESIC ही इसको कंडक्ट कराती है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सर, जब हम इसको देखो, ये एक ऐसी वैकेंसी है हर एक साल के अंतराल में आती है, ठीक है। इसकी टेंशन ना लें कि कैसे करना है, क्या सब कुछ बताऊंगा, ठीक है। अब यहां पर आपका ये जो वैकेंसी है वो स्टेट वाइज होती है, ठीक है, तो इसकी जो मेरिट भी लगेगी वो स्टेट वाइज लगेगी, इस बात का ध्यान रखेंगे। यहां पे सभी में बीस बीस मिनट का टाइम मिलता है। और जो आपका लैंग्वेज की बात करें तो ये आपका जो, आ, इंग्लिश तो इंग्लिश है, मतलब दोनों लैंग्वेज यहां पर हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपके एग्जामिनेशन होंगे, ठीक है। चलिए अब फेज टू बात कर लेते हैं, ठीक है। जब आप प्री क्वालिफाइंग कर जाते हैं तो आप जब मेंस में बैठेंगे तो मेंस में क्या होगा, जो reasoning है वो चालीस क्वेश्चन आएंगे, साठ मार्क्स के आएंगे, ठीक है। आपका बात करेंगे जनरल इकोनॉमी, फाइनेंशियली, ठीक है, यानी कि यहां भी जीके का पार्ट यहां पर जोड़ दिया गया है, जिसमें चालीस क्वेश्चन चालीस मार्क्स के आएंगे। टाइम ड्यूरेशन यहां बीस मिनट मिलता है और यहां चालीस क्वेश्चन करने के लिए पैंतीस मिनट का समय मिलता है। बहुत शानदार। इंग्लिश की बात करें तो तीस क्वेश्चन आपको चालीस मार्क्स के मिलते हैं, तीस मिनट का यहां टाइम ड्यूरेशन मिलता है। मैथ की बात करें तो चालीस क्वेश्चन साठ, साठ मार्क्स के होंगे, यानी कि यहां पर पैंतीस मिनट का टाइम मिल जाता है। बाइलिंगुअल होगा, टेंशन नहीं है, यानी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको करने हैं दो सौ मार्क्स के, टाइम ड्यूरेशन दो घंटे है, ठीक है। चलिए अब जैसे ही आपने यहां पर मेंस क्लियर कर लेते हैं तो इसी प्रकार यहां पर भी आपका स्किल टेस्ट होता है, जहां पर आपको दो चैलेंजेस देखने पड़ते हैं, ठीक है। यहां पर भी वही पावर पॉइंट होगी, पावर पॉइंट पे कुछ दो चीज बनानी होगी, एमएस वर्ड पे आपको और एमएस एक्सेल। यहां पर सेम वही पचास मार्क्स का आएगा, ठीक है। टाइम ड्यूरेशन यहां पर भी तीस मिनट का मिलता है। और सर हिंदी में होगा या इंग्लिश में, यहां पर लिखा हुआ भी है इंग्लिश में होगा, ठीक है, तो टेंशन आपको नहीं लेना है। बस यहां पर भी आपका पचास मार्क्स यहां से मिलने वाले हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए, बात कर लेते हैं कि इन हैंड SALARY सर क्या होगी, ठीक है। जैसे ही आप मेंस को क्लियर कर लेंगे और स्किल टेस्ट आपका होता है, तुरंत आप क्या होंगे, आपका वहां पर दो साल का पीरियड होता है कि यानी कि जब आप वहां पर ट्रेनिंग पे जाएंगे तो ट्रेनिंग का दो साल का पीरियड वहां पर होता है। इन हैंड SALARY की बात करें तो एमटीएस की जो, आ, POST है उसमें आपको बत्तीस हजार से स्टार्टिंग हो जाती है, पर आपको पता है कि आज के टाइम में बहुत जल्दी उसमें बहुत ज्यादा वो हो रहा है, तो इस हिसाब से बात करें तो आप इनकम जो है मतलब जो SALARY है वो बढ़ती जा रही है, अप्रोक्स सत्तर हजार भी क्रॉस, आगे आने वाले टाइम में सत्तर हजार भी क्रॉस हो जाएगी। बात करें यूडीसी की तो पैंतालीस हजार स्टार्टिंग SALARY है और एक लाख अप्रोक्स यहां पर मिलती है। बात करें एसएसओ की तो एसएसओ की जो फर्स्ट SALARY है वो है पैंसठ हजार। और ये सबसे बड़ी बात है कि आपको ट्रेनिंग के दौरान भी पूरी SALARY यहां पर दी जाती है और अप्रोक्स एक लाख साठ हजार के समथिंग या इससे भी आ, और ज्यादा यहां पर मिल जाती है आपको SALARY. आगे अगर हम बात कर लेते हैं इसमें कि सर जब हम फॉर्म फिल करेंगे, फॉर्म फिल करते हैं तो हमें कितना अमाउंट देना पड़ेगा, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पर कैटेगरी मैंने बोला ना कि जो ये वैकेंसी है वो स्टेट वाइज और कैटेगरी वाइज होती है, ठीक है। जो आपकी यहाँ पर मेरिट भी लगेगी उसी हिसाब से लगेगी। तो एससी एसटी पीडब्ल्यू डिपार्टमेंट के जो कैंडिडेट होंगे या फीमेल कैंडिडेट होंगे या एक्स सर्विसमैन, इन सब के लिए ढाई सौ रुपए चार्ज है। और इससे अदर जो ऑल कैटेगरी आएंगी उनमें आपको पांच सौ रुपए यहां पर चार्ज लगेगा एप्लीकेशन फी, ठीक है, आ जाएगा। और अगर आप देखो सब कुछ बढ़िया से तैयारी करना चाहते हो तो मैं reasoning बाय विकास सर इसी चैनल पे, ठीक है, बहुत अच्छे से स्पेशल सारी क्लासेस लाता हूं। जैसे कि आपको पता है हम किसी भी एग्जाम की तैयारी, जैसे आपको reasoning की तैयारी करनी है इसमें तो आपको क्या पढ़ना होगा कि सारे टॉपिक पढ़ूं, जो हमारे पास शॉर्टकट आते हैं, जैसे कि मैथ होता है टीचर एकदम से सॉल्व कर देता है पर बच्चों को पता नहीं इतनी जल्दी कैसे मास्टर ने सॉल्व कर दिया, तो उसके लिए एक मैजिक ट्रिक यानी कि जो मैथ के शॉर्टकट होते हैं वो शॉर्टकट मैं आपको यहां पर सिखाऊंगा, ठीक है। साथ साथ मॉक टेस्ट, ठीक है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एग्जाम में जो आए हुए वो आपको पता होना चाहिए। प्रीवियस ईयर अब कैसे सर जी, ये वैकेंसी जो है वो हर एक साल के अंतराल में आती है, ठीक है। तो आपको काफी जो अभी पीछे भी जो हुई थी तो आपको उन्हीं को देखकर आगे भी तैयारी करनी है, प्रिपेयर होना है और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। ऑल जितनी भी क्लासेस होंगी उसकी पीडीएफ, पर्सनल गाइडेंस सब कुछ होगा। कुछ भी दिक्कत आती है इस नंबर पे आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। तो आप सभी मालवीय क्लासेस ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड कर लेना, वहां पर आपको reasoning का स्पेशल कंप्लीट बैच मिल जाएगा, ऑल इन वन बैच, ठीक है, जीरो टू हीरो। ये reasoning का कंप्लीट बैच है जो कि लाइव प्लस रिकॉर्डेड है, जिसकी अगर वैलिडिटी की बात करें तो वन ईयर की वैलिडिटी है, जिसमें आपको एक साल तक मैं लाइव ही क्लासेस दूंगा और लाइव के साथ साथ रिकॉर्डेड लेक्चर भी उसमें होंगे। तो जाइए अच्छे से तैयारी कीजिए। कुछ भी मेरे पास जानकारी आती है, कुछ बच्चों को ये होगा सर अभी तो नोटिफिकेशन आया नहीं है, आप कैसे बता रहे हैं, तो मैं आपको बता देता हूं कि ये ऑफिशियली नोटिस मैंने अभी दिखाया था ना आपको, वो आ गया है। ये चाहते हैं कि आपको कितनी POST है कहां, और हां अभी जॉब लोकेशन की बात करें तो जॉब लोकेशन जो होगी वो आपकी जहां से आप फॉर्म फिल, जैसे मान लो आप मेरठ से हैं पर आप दिल्ली जाके फॉर्म फिल कर रहे हैं तो आपका सेंटर भी वहीं पर जाएगा और आपकी जॉब लोकेशन भी वही होगी। अगर आप इलाहाबाद से हैं और आपने यहीं से फॉर्म फिल किया है तो आपकी जॉब लोकेशन यही होगी, यानी कि चॉइस के मुताबिक यहां पर आपको दी गई है। इसमें इतनी सारी इंफॉर्मेशन है, आप डिटेल में जाकर चेक कीजिएगा, मैं आपको टेलीग्राम पे डाल दूंगा या आपकी डायरेक्ट ही वेबसाइट पे जाकर, ठीक है, आप ESIC की वेबसाइट पे जाकर डायरेक्ट आप इसको चेक भी कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये POST ये पहले से इन्होंने नोटिस ले डाला है। देखो अगर बात करें कि सर हमारा जो आ, फॉर्म कब से फिल करेंगे? तो वही जनवरी, फरवरी, मार्च, ठीक है? तभी से जनवरी से स्टार्टिंग मान लो जनवरी, फरवरी में आपके फॉर्म फिल होंगे, मार्च भी हो सकता है। परंतु इन्होंने नोटिस पहले इसलिए डाल दिया है कि आप लोग पहले से प्रिपेयर रहें, इनकी कुछ रिक्वायरमेंट है उनको पूरी कर लें अगर आपसे हो सकता है समय अनुसार, ठीक है? तो आपको ये नहीं सोचना कि अभी अभी टाइम है, पहले उस चीज को पढ़ें पूरा डिटेल में क्या करना है, क्या चीजें होंगी। एसएसओ की वैकेंसी है वो बहुत ही खास है और अप्रोक्स देखो एक लाख साठ हजार तक समथिंग आपकी क्या पे यहाँ पर आपकी SALARY भी मिल जाती है। तो आप भरें, अच्छे से तैयारी करें, फॉर्म फिल करें। कुछ बच्चे ये होंगे सर अगर मुझे एसएसओ की भी तैयारी करनी और एमटीएस की भी, तो आप दोनों एग्जाम को दे सकते हैं, इसके अलग-अलग फॉर्म फिल किए जाएंगे, ठीक है। ये मैं आपको पहले ही बता देता हूं। अगर आपको जैसे कि आपको तैयारी करनी है, हेड क्लर्क की करनी है और एमटीएस की भी करनी है, तो आप दोनों को फिल कर सकते हैं, इसमें ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फॉर्म अलग-अलग फिल किए जाएंगे, ठीक है। और कोई जानकारी लेकर मैं फिर से आपके सामने रूबरू होऊंगा, ठीक है। और आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, मेहनत कीजिए। सभी को thank you, जय हिंद, नमस्कार।